प्रभू प्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज मठर पराटा बनाएंगे मठर पराटा बनाने के लिए जो सामगरी चाहिए एक किलो मठर छिलके दोके लिया है एक कप आठा लिया है हिंग, हल्दी लाल मिर्ची पावडर धनिया पावडर गरम मसाला पावडर चार पांच ग्रीन मिर्ची आद्रक एक इंच आद्रक कस के लिया है स्वादनुसार नमक, जीरा, सोफ, ओयल अभी एक बर्तन में आठा डाल रही हूँ आठा गुंद लेंगे उसमें थोड़ा सा ओयल डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालके आठा गुंद लेंगे देखिए ऐसा अभी इसको थोड़ा सा तेल लगा करके गुंदने से बर्तन में नहीं लगता है देखिए कितना अच्छा आठा गुंद गया है इसको थाली बन करके रख देंगे अभी एक मिक्सर जार में जीरा डाल रही हूं सोंव ग्रीन मिर्ची मठर डाल रही हूं इसको दर दरा पीस लेंगे देखिए ऐसा अभी कडाई में तेल डाल रही हूं तेल गरम होने के बाद अद्रक कस के रखा था ना अद्रक डाल रही हूं ये पीस के रखा था ना मठर उस मठर को डाल रही हूं हल्दी डाल रही हूं दनिया पाउदर लाल मिर्ची पाउदर हिंग, गरमसाला, नम्मक, स्वादनुसार, नम्मक, अबेस को अच्छी तरसे मिक्स कर लेंगे देखिए ऐसा, अबेस को लेट बन करके स्लो में पकाएंगे देखिए पीच पीच में ऐसा घुमा लेंगे देखिए ऐसा, घुमा के फिर लेट बन करके रखेंगे देखिए तेल छूट रहा है, अबी इसको अच्छी तरसे मिक्स किया है इसको एक थाली में उतार देंगे, थंडा करेंगे देखिए ऐसा, फैला के रखने से थंडा हो गया है अबी इसको लोई बनाएंगे, देखिए ऐसा अबी आटे का भी लोई बना लेंगे देखिए एक लोई लेकर के, कटोरी के जैसा इसको हाथ से ही ऐसा करेंगे देखिए मैं और एक भी दिखाती हूँ, इसमें मशाला रखेंगे देखिए ऐसा मशाला रखके चारो और इसको बन्द कर लेंगे बन्द करके आटे में आठा लगा के इसको बेल लेंगे पूरी के जैसा बेल लेंगे देखिए अभी तवा गरम हो गया है तवे पे डाल रही हूँ इसको थोड़ा आयल डालके और जी तरह से मेडियम आँच में सेक लेंगे देखिए ऐसा दोनों तरफ थोड़ा आयल लगाएंगे देखिए कितना सुन्दर कलर आया है देखिए मेडियम आँच में करने से जलेगा नहीं आराम से कर सकते हैं देखिए कितना सुन्दर कलर आया है अभी इसको निकाल देंगे अभी दूसरा भी मैं दिखाती हूँ देखिए आटे कलोई लेके ऐसा कटोरी जैसे बनाके उसमें मशाला रखेंगे और मशाला सारा बंद कर देंगे ऐसा बंद करके आटा लगाके इसको बेल लेंगे देखिए ऐसा तावे पर डाल रहे हूँ देखिए एक तरफ उने के बाद गुमाके फिर तेल लगाके जैसे पहले देखिए कितना सुंदर कलर आया है टमाटर चेटनी के साथ बन गया है मठर पराठा बन गया है अभी इसको सर्विंग बोल में निकाल रही हूँ देखिए कितना सुंदर है बहुत सहज है बनाना टमाटर चेटनी के साथ मठर पराठा खिला सकते हैं मठर पराठा ट्रेडी